हलो गाइस, वेलकम टू स्टडी टू नौरेज़, आज हम करने जा रहे हैं इलामस जैनुवरी 2020 के करन्ट फेर, स्टडी टू नौरेज़ चैनल पे हम कवर करते हैं करन्ट फेर फॉर, हपी एस, हपी अलाइट सर्विसेज, सस्सी, रेलवेज, बैंक पियो, क्लर्क आर्बिय, हैं करना फेर, स्टू नौरेज, बैंक व्योड़, बैल इकन को फिट कर लेए, ताकि आप लोग शयदानी चैनल की जड़ सा जधा ज़्यदा विडिई को प्राप्त कर सकें, और अपनी प्रपरेशन में लाब उठा सकें, तो चैणिवे सुरू करते हैं फ्रस्ट कвusion, तो इने बैन कर दिया है चार साटों के लिए 4 Year's के लिए बैन कर दिया गया है यह जो बैन किये गया है इने बैन किया गया है उंहोच जो अभाल दोपिंग वायलेशन में नहीं बैन कर दिया गया है जो 34th Women C哪裡 which liftingpsつ was Banным में उसमें यह सेंपल कुलेक्ट किये गए थे जो CEO है नेडा के नवी नगरवार है वो फाउंडिड हुआ था नॉवंबर चॉबिस हुजार पांच को हेड़ कौटर है न्यू जैल्ली में अभी जो इंडियन रेल्वे है उसने एक प्रोसेस आफ इंस्टालिंग इंटरेट प्रोटोकॉल बेस्ट विडियो सर्विलियन सिस्टम को इंस्टाल किया गया है स्टेशन सेक्यूर्टी के लिए तो रेल्वी बोर्ड ऑफ इंडिया के इनस्वार कितने रेल्वे स्टेशन पे ये इंस्टॉल किये जाएंगे वी एसस सिस्टम जिसको निर्भिया फंड के अंतर करता है फंड मिला है दाइसो क्रोड का तो ये होंगे 9883 स्टेशन पे ये वी एसस सिस्टम लगाए जाएंगे तो अभी तक जो 200 स्टेशन पे ये फर्स फेज में लगाए जा चुके हैं और इसका जो सेकंड फेज में अभी इस काम स्टार्ट हो जाएगा और इट्टीम स्टेशन इसके लिए तो ये कब से सटार्ट होगी और ये जो एंड होगी ये होगी 30 सप्टेमर 2020 को तो ये सटार्ट होगी 1том से सटार्ट हो जाएंगी 2021 से ये स्टार्ट हो जाएंगी ile 221 से सटार्ट हो जाएगी एक अप्राल से इसमें जो हैड की जो इन्फॉर्मेशन होगी जैसे टीवी होगा इंटरनेट की फैसलिटी है या भी कलोंड है ट्वालेट कितने सोर्स हैं और अधर ऑधर इसमें रिकॉर्डिंग की जाएगी जो रिजिस्ट्रा जन्रल हैं सेंसर्स कमिशनर विवेक जो सीजी अभी जो फेमस चैरियोड फेस्टिवल हुआ है सुचिंद्रम थनुमल्यान टैम्पल में तो यह कि स्टेट में हुआ है तो यह जो टेमपल है यह 17th century का टेमपल है तो यह जो फेस्टिवल हुआ है यह हुआ है तमिल नाडू में तमिल नाडू यह जो टेमपल है यह सेक्रड है बोछ बोछ दा सेवाइट और वेस्टन वाइट सेक्ट के लिए तो यहां पर 22 फीट लंबा अजनिया सेचो है जो की साउथ इंडिया का टालिस सेचो है दिस टाइब का मैट्यो डैम है वो तमिल नाडू में है यह कावेरी नेजने वे उपर बना है तमिल नाडू के अड़ा पड़ी के अपलानी स्वामी कवर्नर है बने वारी लाल परोहित तमिल नाडू की कैप्टल है चिन नई अभी जो हड़को के जो चेर्मैन है और एमडी है वो कौन बने है हड़को है हस्जिन गायर अर्बन डिवेल्पेंट कॉर्परेशन तो यह है एम नागराज एम नागराज और जो मिनिस्टर है हाउजिंग अर्बन अफेर्स के वो है हर्दीप सिंग पूरी है हड़को का निव डेली में फांडिट हुआ था 25 अप्राइब 970 को अभी जो रिवाइज किये गए है नो यूर कस्टमर नौल तो यह किस के दोरा किये ग तो अर्बे के जो 25 गुवर्नर हैं वो हैं सक्तिकांदा हैं मुंबई में फांड हुआ था एक अप्राइल 1935 को कोलकाता में अभी जो मिलान 2020 एक्सराइज है जो की मार 2020 में होने जा रही है तो जिसकी थीमती सिनरजी अक्रोस तासी तो यह कहां पे होने जा रही है तो यह होगी विशाखा पतनम में यह एक मल्टि लेटर नेवल एक्सराइज है तो अनहाज जा प्रोफेशनल इंट्रेक्शन यस जगन मोहर दीजी अभी इंडिया का जो फॉर्स इंडिजिनिस एर्क्राफ्ट करियर है विक्रांग इसको कमिशन किया जाएगा इंडियन नेवी में तो यह कब तक कर दिया जाएगा तो इसको कर दिया जाएगा 2021 तक और 2002 में यह फुली ऑपरेटिड हो जाएगा यह ज जाता है जो प्रतेक वरस चार दिसंबर को मनाया जाता है अभी जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट रिलीज हुई है ग्लोबल एकनोमिक प्रोस्वेक्टस रिपोर्ट तो इसके अनसार जो इंडिया की ग्रोफ रेट है वो फिसकल दोहजार बीस के लिए कितने प्रजिस्ट है तो यह है 5% और यह 2021 के लिए जो फॉर्पास्ट की गई है वो है 5.8% और जो यह यह जो कम रही थी फिसकल रिपोर्ट के आँ फिसकल ग्रोफ रेट थी जो फिसकल यह 2020 के लिए कम रही थी इसका जो कारण था वो था जो नॉन बैंकी फैनेशिल कॉर्परेशन है उन में जो लोर लोरिंग रोफ रेट हुई थी उसकी वज़ा से यह 6% से 5% तक पहुंच गई है गलोबर एकनोमिक रोफ रेट इंक्रीज करने एकस्पेक्ट की गई है की गई थी 2.5% प्रेजिडन्ट है वर्ड बैंक के डेविड आर मेलपस हेड़कौर है वशिंग्टन डीशी में अभी जो स्टेट बेंक आफ इंडिया के रिपोर्ट आई है इको रैप के अनुसार जो इंडिया की जो ग्रोफ रेट है वो फिसकल यह 2020 के लिए कितने प्रस्थ है तो यह है 4.6% है यह 4.6% जो चेर परसन है SBA के वो है रेजिनिस कमान हैड कोटर है मुंबई फंड हुआ एक जुलाई में सो पचपन को तो यह थे आज के ग्रेंट फेज आई होब यू हाव लेंड लाट फाम दिस ओके थैंक्यू है नाइस टे